इसी वीडियो में बात करेंगे हाउ टू चूज एन इंट्रेक्टिव फ्लैट पैनल आप देख रहे हैं यह इंट्रेक्टिव फ्लैट पैनल पर ही मैं जो भी अपनी वीडियो बनाता हूँ टीच करता हूँ, सेंड करता हूँ उसका चैन मैंने दस महीने से ज्यादा रिसर्च करके डाटा क्लेक्ट करके किया है तो वो जो इन्फोर्मेशन मैंने कलेक्ट की थी वो सिर्फ शेयर कराओं कि बाकी जो लोग टीचर्स तंग हो रहे हैं वो इतना तंग ना हो, डिसीजन लेने में आपकी mental energy, money, दोनों और time, तीनों सेव हो जाए तो किन बातों का ध्यान रखना चाहिए जब आप interactive flat panel खरीद रहे हो दिर आरे number of factors जो जो मैंने face किये थी problem वो मैंने factor बना लिये major factor वैसे last में ये तीन ही आएंगे मैं बता देता हूँ, सबसे पहले brand second, your size and third, with or without OPS open pluggable specification ठीक, brand में आप क्या prefer करते हो अगर इसको बड़ा कर ले, मैं जान बुच के whiteboard यहाँ यहाँ यूज कर रहा हूँ, आप देख सको कि यह कैसे यूज किया जा सकता है for example, यह बाद में करेंगे पूरा detail में कि यह रहा आपका okay, brand आपने popular non popular वो आगे चल के बिताता हूँ, और वीडियो में मैं बता चुका हूँ क्योंके popular और non popular कौन से हैं, इदर size की बात करें, जो major confusion है, वो है 75 और 65 इंचिज जो खास करके जो teachers teach करना चाहते हैं, confusion है, तीसरा factor, चौथा factor जो आपका budget है, money, पैसा budget वो बाद में बात करते हैं, actually budget इन दोनों के साथ ही related है, तीनों के साथ related है, चार factor है, जो major है, इसके इलावा बाकी factor भी बात करूँगा, तो इस पर बाद में आते हैं, यहां पर वापस जाएंगे, यह मैं जानबुच के show कराऊं कि interactive flat panel, जो use उसका है, कितना facilitate करता है teacher को, और plus आप अपने कितने functions कर सकते हो, अगर आप versatile teacher हो, creative teacher हो, तो panel आपके लिए बहुत ज़रूरी है, यह heading में क्यों भी लिखा है, क्यों का different video होगा, क्यों यह खरीदना चाहिए, वो इसके feature है, बहुत ज्यादा, जो मतलब हम लोगों क पता भी नहीं होते, जो मैं use कर रहा हूँ, वो किसी और वीडियो में बताए गए है, वो आप देख सकते हो, अच्छा, सबसे पहले size है, size 55, 65, 75, 86, ठीक, तो major, जो decision, नॉर्मली लिया जाता है, वो 75 और 65 में, जो 86 का है, यह है एक, जो academies है ना हमारे पास, कितनी academies है, यह शायद होगी, यहाँ पर बनी हुई, यह देखिए, academies जो 22 इंडिया में best जो चल रही हैं, इनके एक institute में, मतलब सैंकडों ऐसे पैनल लगे हुए हैं, जहां teacher जाते हैं, teach करते हैं, और जैसे college में जाते हैं, ऐसे ही teacher करके आ जाते हैं, तो यह पैनल कम से कम उनों लोगों मुझे बताया, जन से मैंने data collect हिया, कहते हैं कि 8 हर 10-10 घेंटे भी चलते हैं, ठीक, यह भी एक factor रहेगा, तो यह जो use कर रहे हैं, इतने जने, यह, क्योंकि यह, मतलब है, इनके पास budget की कोई problem नहीं है, इनकी list क्यों दिखा रहा हुँ मैं, क्योंकि बाइजूज का, टैप सारे नाम सुने होंगे, यह जो लोग हैं, इनके पास छोटा size ही नहीं होता, यह बड़ा ही prefer करते हैं, अगर आपका काम कुछ ऐसा है, तो आपका decision पका है, कि आपको 75 और 86 के लिए जाना चाहिए, इवन यहां पर 86 की provision भी है, 86 भी, ठीक, तो अगर आप normal teacher हो, tuition करते हो, और आपका budget normal है, यह normal की कोई definition नहीं है, आपने यह देखना है, आपका return कितना है, आपके पास जिहरा कितना है, दोनों बाते हैं, मैंने तो पूरा मेरे पास कोई return नहीं है, मैं आगे चलके इसकी भी बात कर रहा हूँ, मैंने सिर्फ अपना शौंक पूरा करने के लिए, teaching का श और कहीं नहीं मिलेगा आपको, क्योंकि आप return, monetary return चाहोगे, ठीक, तो आपने पहले यह decide करना है, आपको size कौन सा चाहिए, अगर आपको, मतलब, आपका writing बहुत लंबा होता है, maths वाले बहुत लिखते हैं, physics वाले बहुत लिखते हैं, यह आपने खुद देखना है, कि लिखना पड़ता है, अगर ज्यादा लिखना पड़ता है, तो आपका decision हो जाता है, कि आप 75 की तरफ ही जाओगे, दूसरा, कि आप कितनी, क्या, जैसे मैंने यह split 3 की हुई है, एक screen है, दूसरी screen है, यह देख सकते हो, आगे पीचे चल रहा है, यह PPT है, दूसरी PPT है, और यह whiteboard है, ठीक है, whiteboard बड़ा भी हो जाता है, आपके सामने किया है, छोटा भी हो जाता है, यह भी आपके सामने किया है, तो ऐसे functioning आपकी ज्यादा है, जब division हो गई screen की, it means, आप 65 पर नहीं जाओगे, ठीक, अच्छा, तीसरा factor, जो interact करता है, अगर आपने सिर्फ यूट्य पर करना है, सिर्फ कैमरा से, जैसे यह मेरे सामने कैमरा लगा हुआ, मैं सिर्फ recording कर रहा हूँ, फिर आपको, आपका असानी से 65 में सर जाएगा, फिर आपको लार्ज पर जाने की जरूरत नहीं है, अगर आपके पास budget की problem है, अगर आपके पास budget की problem नहीं है, आपके requirement, subject की लिखने की, division की, split screen की है, तो आप बड़े पर ही जाएए, बजट है, अगर बजट की problem है, और सिर्फ YouTube पर आना चाहते हो, तो आप 65 पर आराम से आजाना चाहिए, एक्चुली जितना आप delay करते हो, मैंने 10-12 महीने सिर्फ study करने में लगा दिये, अगर मैं जल्दी खरीद लेता, तो आज मैं अपने students से जो जिन population तक मैं पहुंचना चाहता था, interact करता होता, क्योंकि अब YouTube पर इतना ज्यादा competition है, जो चार साल पहले establish हो चुके हैं, वैसा अब कुछ नहीं है, अब आपको 5 गुना, 3 गुना संघर्ष करना पड़ेगा, ठीक, तो जल्दी decision ले ले चाहिए, decision delay means you are losing something, ये पकी बात है, हाँ, उसके लिए आपको assistance चाहिए, ये वीडियो प्रोवाइड कर रहा है, तो ये बात हो गई आपकी, अच्छा, size के और factor अगर है, अच्छा, brand, ये मैं बात कर दूँ, ये important बात है, brand, मैंने पिछले वीडियो में बार बार जिकर किय रहा था, brand कहां है, ये ये ये, कहां चले गए, कहां चले गए, ये रहे brand, अब इसको देखो बड़ा कर रहा हूँ, ये brands है, दो division की हुई है, मैंने अपनी तरफ से, जैसे जो data मैंने dealer से, user से, जो brochure से collect किया था, उनको ही systematically करके आपके सामने पेश कर रहा हूँ, जो popular brand है, naturally ये महेंगे होंगे थोड़े, ठीक है, और non popular brand है, ये सस्ते मिल जाएंगे, अब जो चीज सस्ती है, उसमें आपको अच्छा मिल रहा है, नहीं मिल रहा है, ये एक simple नुकता है, ठीक है, उसमें उतना अच्छा नहीं मिलगा, जितना कहते हैं, पंजाबी में good डा होगे, उतना ही मीठा होगा, तो इस पर डिफरेंस क्या है, आप अपनी जरूरत और परपस के मताबक इधर भी आ सकते हो, अब ये जो प्रोड़क्ट्स हैं, LG का है, व्यू सॉनिक है, बैंक्यू है, मैक्सब है, सैमसंग फ्लिप है, सैंसंग फ्लिप है, सैंसंग फ्लिप अपलोड कर चुका हूँ, आप देख सकते हो, इनके OPS के प्राइज, इनके पैनल के प्राइज, इनके जो स्पैसिफिकेशन है, हाड़वेर की, सॉफ्ट वेर की, सॉफ्ट वेर की, सब बता चुका हूँ, LG को पहले नमबर पर क्यों रखा है, क्योंकि सर्विस में नमबर प्रड़क्ट है, ये बजार में आम नहीं बिकती, इसलिए अगर इसमें कोई प्राइज आती है, तो आपको सर्विस की जरूरत पड़ेगी, जिस डिलर से आप ले रहे हो, उसके पास सर्विस कंडिशन अच्छी होनी चाहिए हरारत में, अगर आप नॉन पॉपलर में जा कर रही है, इनके पीछे लोकल कंपनी काम कर रही है, अच्छा दूसरा फर्क इन में क्या है, कि ये इंटरनेशनल लेवल है इनका, और इनका इंडियन लेवल भी हो सकता है, दूसर तीसरा पॉइंट, ये जो है, इनका सर्टिफिकेशन होती है, जैसे आई केर टेकनालोजी की है, इनकी सर्टिफिकेशन होगी, एक इंटर्वियू में बेज़े ये पता चला था, कि आपका महंगा क्यों है, वही इनका सर्टा क्यों है, ये कहते हैं, कि हमने भी आई केर टेकनालोजी का जो टेस्ट करवाया होता है, मतलब वो टेकनालोजी इसमें डाली होती है, ले हमें सस्ता मिलता है, हम सस्ता बेचते हैं, एक लाजी की यह दिया था इनके, तो यह इनके पास सर्टिफिकेशन होती है, सर्टिफिकेशन है, तो उसकी रिलाइविल्टी वैलिडिटी अधिक हो गई, पर यह बात कहां से पता चले कि यह लोग सच बोल रहे हैं या नहीं, यह ऐसे पता चली कि जब मैंने सर्वे किया कि जो नॉन पॉपलर ब्रैंड से उन में दो प्राब्लम थोड़ी सी मुझे इन्फोर्मेशन मिली, एक हीट अप होने की, कि यह हीट अप हो जाते हैं, साल दो साल बाद, इनकी हीट जो है, मान लिजी अप तीन गैंटे, दो गैंट चार गैंटे ज्यादा यूद करे हो, तो हीट पर्डूस करते हैं, एक इन में ऐसा भी ब्रैंड जिसकी मुझे पूरी शकायत जो केस मिला था, दो केस थे वो, तो वो पूरा हीट अप हो गया, और उनको ब्रैंड वालों को फोन करना पड़ा, तो लेकिन कितने दिनों में सर्विस मिली, वो तीस दिन के बाद उनको सर्विस मिली और वो ठीक करने आएं, तो ये फर्क इन में जो ऐसे फर्क हैं, वो आपको कमपैल करते हैं, कि आप पॉपलर ब्रैंड की तरफ जाएं, क्योंकि इनके पीछे पूरा कमपनी खड़ी है, सर्विस कंडिशन इनकी तंग होगे, तो ये टेकनालोजी वाला मामला इतना है, कि मेरा कैमरा खराब होया, मेरा मोबाइल नहीं चल रहा है, मेरी लाइट नहीं ठीक, मेरा इसका सप्लिट नहीं था चल रहा है, पहले मुझे फिर OPS डलवाना पड़ा, ठीक है, तो एक चीज भी सेट नहीं है, तो आप डिस्टर्ब हो जाते हो, आप आपको ये लगबग परफेक्ट जाहसा सिस्टम चाहिए, ठीक है, तो अगर इन ब्रैंड्स में कुछ फ्ला आता है, तो नैचुरली आपको फिर इधर को शिफ्ट करना चाहिए, अच्छा इन में वेरियेशन जो है, उस पर वीडियो आ देखिए, और ये मैं बताना चाहता हूँ कि आपको लिस्ट प्रपेर कर लेनी चाहिए, आगे पॉइंट लिखा है, जाके मैं दिखाता हूँ, लिस्ट रिटन प्रपेर किरिए, अपनी प्रेफरेंस की और जो इनकी टेक्नालोजी आपकी प्रेफरेंस से मैच कर रही है, तो जो सर्विस कंडिशन इनकी ऐसी है, लेकिन व्यू सॉनिक का जो मैं से सर्वे किया था, जिन्होंने प्रोजेक्टर इनके जो काफी समय से बेच रहे हैं, उन्होंने उतनी ही तरीफ की, जितनी LG वालों की की, के सर्विस कंडिशन इनकी कंप्रिंगी बहुत अच्छी है प्राप्लम जब आती है, इमिडेट सॉल्व हो जाती है, ठीक, तो इनकी सर्विस कंडिशन ये क्यों डाउन रखे हैं, सर्विस कंडिशन इन से डाउन है, अगर आप इन में से चूज करना चाहते हैं, ये वीडियो में भी बता चुका हूँ, अच्छा, तो ये बाते हो च सीजन आप लेना चाहते हों, कि मैं पॉपुलर ब्रैंड में जाओं, जान नौन पॉपुलर में, जो अलिस्ट आपने देखी है, तो ये डिपेंड करता है, और फेक्टर पर पी, कि फॉर एग्जाम्पल आप आपने कितनी देर यूज करना है, पैनल जो है, कितनी देर ज़्यादा टाइम यूज करना चाहते हो, आपकी अकेडमी जा ट्यूशन सेंटर, जहां आपने ओनलाइन जो भी वीडियो बिनानी है, ये कॉंटेंट में डेवेल्प करना है, तो आपको फिर भी पॉपुलर ब्रैंड की तरफ ही जाना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा यू परपस आपका क्या है, अगर यूट्यूब पर ओनली है, तो आप चोटे पर पजा सकते हैं, बजट लो है, ये भी बात हो चुकी है, स्ट्रीमिंग पर फेस टू फेस आप टीच करना चाहते हो, तो आपके लिए बड़ा साइज चाहिए, अगर फेस टू फेस आप टीच कर चाहिए, ये डिसीजन आपको लेना बड़ा डिफिकल्ट लगेगा, क्योंकि क्लियर कट नॉलज किसी के पास नहीं है, ओपियस क्यों चाहिए, ओपियस की मुझे जरूरत पड़ी, ये स्पलिट के लिए, अंड्रॉइड वर्जन अगर आप लेते हो, तो उसमें स्पलिट नहीं हो रहा था, मुझे ओपियस बाद में लगवाना पड़ा, पर अगर आपको स्पलिट की जरूरत नहीं है, मैं यही सुजेस्ट करूंगा, कि आप पहले और बजट की प्रॉब्लम है, विदाउट ओपियस मतलब एंड्रॉइड लेटेस्ट जनरेशन एट्थ का पैनल पैफर करें, उसके बाद experience थोड़ी देर लेने के बाद, फिर जब budget भी बन जाएगा, फिर step by step आप next OPS की अगर जरूरत पड़ती है, तो लगवाएं, वो minimum IE5 से कम मतलगवाएं, यह बहुत survey कर चुका हूँ, बार बार यह information मिल रही, इसे कम नहीं जाना चाहिए, पैनल के उपर, तो OPS की तरफ आपको जाना पड़ेगा, ठीक है, अगर यह आपकी जरूरत नहीं है, आप maths, physics, जहां कोई और subject सीधा teach करना चाहते हो, तो फिर आपको OPS की लेने की जरूरत ही नहीं है, दूसरा option OPS का यह भी है, कि आप अपने laptop से, अगर अच्छा laptop है, IE5 laptop है, तो OPS की जरूरत पड़ेगी नहीं, आप उससे attach कर सकते हो, उससे attach करके वही functioning, जो app डाउनलोड करके यह split करना है, वो आप पूरा कर सकते हो, ठीक है, तो first suggestion है, कि आप अगर decision लेने में आपको problem है, तो आप without OPS वाला लेजिए, max hub का सिर्फ 75 का हुई हो, जो with OPS ही आत होगे, आप max hub के जगा पर आप viewsonic, LG जहां और कोई popular brand जो आप prefer करना चाहते हो, क्योंकि max hub 75 में option नहीं देता, उसमें in build ही आता है, उसका price relatively कम है, बाकियों से, वो आप video में जाके देख सकते हो, अच्छा next point है, कि आपका budget, ये तो major है, अगर आपका budget very low है, इसलिए आप non popular में जा रहे हो, non popular में जा रहे हो, यहां पर budget low है करके, तो आप ये देखिए कि आपने future में कितनी देर, आपकी planning कितनी है, आपकी academy जो है, चल रही है जाप start करना चाहते हो, अगर चल रही है, तो आप फिर popular की तरफ जाएए, अगर आप new start करना चाहते हो, risk ले रहे हो, ठ रिस्क ले रहे हो तो फिर आप नॉन पॉपलर के क्योंकि रेट का बहुत फर्क है उसका सोच सकते हो ठीक अच्छा क्या हो रहा है कि जो लोग पर्सनल अकैडमी के लिए ले रहे हैं वो पॉपलर ब्रैंड ही प्रैफर कर रहे हैं जो अपने स्कूल के लिए प्राइवेट स् सस्ता चाहिए उन्होंने सिर्फ दिखाना है कि डिजिटल स्मार्ट स्कूल स्मार्ट क्लासरूम ये शबद एड करने लेबल लगाना है अंदर कुछ नहीं है खाली है सिर्फ कौन यूज कर रहा है इनको इनको यूनिवरस्टी शायद यूज कर रही है और इनको ये जो अक कि सब लगबग नाटक है सिर्फ डिस्पले किया जाता है यूज करने के लिए लॉक ही नी खुला जाता वो यूजर तडपता रहता है तो वो लोग इनको प्रेफर करती है जो रियल यूजर है अपने चीज यूज करनी है तो फिर वो पॉपलर ब्रेंड की तरफ आते है अच्छा सौफ्टवेर हाडवेर स्पेसिफिकेशन जैसे कि आपने रैम कितनी लेनी है रोम कितनी लेनी है कुछ ऐसे डिसेजन वो वीडियो में बता चुका हूँ सिर्फ ये है कि मैक्सप का जो है 4GB 128 SSD के साथ आ रहा है तो बाकी जो पैनल है उनका 3GB आ रहा है लेटस जिनरेशन ये डिफरेंस है तो मैंने मेरे जो एक्सपीरियंस में आया है कि इतनी जरूरत रैम की नहीं पड़ती क्योंकि ये देखिए पैन ड्राइव मैंने लगा रखे हैं एक्स्ट्रा लगा रखे हैं ये यूज हो रहे हैं और 3GB है व्यू स्वानिक का तो बड़ा अच्छा काम कर रहा है मुझे कोई प्राबलम नहीं अभी तक आई इसमें तो हाड़वेर वो आपने प्रैफर्म इससे कम मत कीजिए इससे ज्यादा ही कीजिए क्योंकि टेक्नोलजी एक तो लेटेस्ट हमेशा प्रैफर करें और दूसरा अगर आपकी कोई मेमरी है जहां कोई कपैस्टी ज्यादा एन्हांस हो सकती है जैसे OPS में मेरे में जो SSD है वो एक्स्टेंडेबल है उसकी चार गुना एक्स्टेंड तीन गुना एक्स्टेंड हो सकती है मैंने वो ऑप्शन वाला लिया है दूसरा था एक्स्टेंड नहीं होती थी तो ऐसी हाड़वेर की आपने स्पेसिफिकेशन डिसाइड करनी है जरूरी है सौफ्टवेर सौफ्टवेर यह आपने पहले देखना है यह टेस्टिंग नहीं होगी क्योंकि हर कंपनी दूसरी कंपनी का लेके सौफ्टवेर दे रही हैं जैसे नोट 1 है, नोट 5 है यह दूसरे वीडियो में सब कुछ डिसकस किया है लेकिन व्यू सौनिक से फैसी कंपनी है जो अपना ही गूगल और इंटेल के टाई अप से इनका सौफ्टवेर बनता है और आपको अपडिट रेगुलर मिलता रहता है यह एक मेजर पॉइंट था तो सौफ्टवेर आपको जरूरत है तो आप प्रेफर करें अगर नहीं जरूरत है तो आप फिर नॉन पॉपलर की तरफ भी जा सकते हो ठीक है टोटल पॉइंट नॉन पॉपलर की तरफ बहुत कम बने हैं ठीक जो लोग रिस्क लेना है नहीं चाहते फ्यूचर उनका अच्छा है वो उनके अकेडमी चल रही है वो पॉपलर को ही प्रेफर करें यह मैं रेपिटिशन बार-बार कर रहा हूँ आई केर टकनोलजी फिर यहां पॉपलर की बात आगी इनके पास सर्टिफिकेशन नहीं है के आई केर टकनोलजी के बड़े पॉइंट है आई केर टकनोलजी के जो फ्लिकरिंग प्रॉबलम है ब्लू लाइट फिल्टर है ऐसे पॉइंट्स मैंने दूसरे वीडियो में डिसकस किये हुए है इनके पास सर्टिफिकेशन है LG ViewSonic इनको BenQ को आई केर टकनोलजी में अच्छा माना जाता है लगबग ये 60 से 70 परसेंट अपनी तरह से बता रहा हूँ 60 से 70 परसेंट आपकी आई केर करते हैं अगर इतना करते हैं तो फिर आपको देखे पैनल बदला जाएगा आँखें नहीं बदली जाएगी इसको बात को ध्यान में रखना और अगर ये टकनोलजी अच्छी है आप 6 गहंटे इस पर काम करते हो यहाँ इस पर 8 गहंटे कर लोगे ज्यादा बता दिया अगर 3 गहंटे इस पर काम करते हो चाइना की टकनोलजी है जब बनता है ये दोनों अलग लग फैक्टर है ताइवान के हमारे पास आ रहे हैं ये जो है LG का साउथ कोरिया का है व्यू सॉनिक अमेरिका का है BenQ बिरिखल में ताइवान का है उधर बताया होगा वीडियो में मैंने MaxHub चाइना का ही टकनोलजी है चाइना में ही बनता है यहां पर MaxHub के डाउन पॉइंट जाते है सैमसंग का पता नहीं कोई इंफोर्मेशन ही नहीं मिलती तो ये सारे जो हैं ये चाइना से अपने वो स्पेर पार्ट मगवाते हैं जैसे एक पार्ट, दो पार्ट, तीर पार्ट और यहां पर एसेंबल होते है और तीसरी केटगरी इसमें वो बली है जो इंडिया में ही बनती है इंडिया में बनने वाले पैनल जो हैं वो इसलिए हैं कि गॉर्मेंट जो ग्रांट देती है ठीक है और यह जो असेंबल होते हैं इंडिया में और दो एक दो कंपनी हैं जो इंडिया में ही सब कुछ उनका बनता है तो यह तीन तरह की डिवीजन है इसमें तो चाइना इवन चाइना के नाम से आप समझ सकते हो यह डिस्करीजिंग फैक्टर है सर्विस के लिए लोकेशन आपकी रूरल है अर्बन है यह भी फर्क पड़ता है अगर आपका रूरल है इन्होंने खुद आके सर्विस प्रोवाइड करनी है मैं बता रहा हूँ तो रूरल एरिया में कहां पहुंचेंगे अगर आप डिस्टिक के पास हो तो आपके पास इनकी सर्विस इजी ली अवेलेबल है पॉपलर ब्रैंड की नेक्स्ट पॉइंट है आपका यूजफुलनेस ये बात हो चुकी है कितना ज्यादा डेली यूज़ करना चाहते हो आपका फ्यूचर क्या हो चुकी है ये भी बात हो चुकी है अच्छा कोविड के टाइम पर जिन्होंने जल्दी लेके खर लिया है अब तो सिचुएशन मेरे ख्याल नॉर्मल हो चुकी है तो उसमें भी जल्दी खरीद लेना चाहिए नेक्स्ट पॉइंट है कि आपका परपस क्या है अगर यूट्यूब ओनली है आप 65 और ब्रैंड पॉपलर पर सीधा चले जाएए अगर बजट की प्राब्लम नहीं है तो ठीक वैसे तो 65 का विदाउट OPS आपको बहुत सस्ता एक लाख एक लाख बीस अजार तक मेरे ख्याल में मैंने प्राइस डिसकस किये हैं दूसरे वीडियो में वहाँ देख सकते हो अप उतने में मिल जाता है ठीक है तो अगर आपने फेस टू फेस टीच करना है तो आपको 75 में ही जाना होगा ठीक है फेस टू फेस कर रहे हो आप टीच साथ में स्ट्रीमिंग भी कर रहे हो तो फिर भी आपको पॉपलर में ही जाना चाहिए ठीक अच्छा आपकी टीम है चार जाने मिलके ले रहे हो आपका रेगुलर यूज होना है ये दो अलग लग पॉइंट है अगर टीम है फिर पॉपलर में जाओ अगर रेगुलर यूज होना है फिर पॉपलर में जाओ पीरिड अफ डेली टाइम बात हो चुकी है जयादा है कुई किसी दिन दो तिन तीन घंठे चल जाता है अदरवाइस गैप भी पड़ता है जब मुझे वो मिलता है कोई टाइम मिलता है क्योंकि बड़ी प्लैनिंग करनी पड़ती है PPT त्यार करने बहुत ज्यादा वक्त लगता है तो regular मेरा use नहीं हो रहा है ठीक तो step by step जाएए एकदम सारा कुछ purchase मत कीजिए पहले ये board लेजिए without OPS उसके बाद अपनी setting जो है बेशक mobile से teach कीजिए मैंने ये अब camera भी इस्ट प्रीट सर का camera है वो try out कर रहा हूँ मेरा भी experimental phase चल रहा है light पर मेरा experiment चल रहा है अभी क्म खर्चे बारी light प्रेफर कर रहा हूँ आप ये देख सकते हो पतना अब भी मैं कितना काला नजर आ रहा हूँ तो इस पर अगर आपको जरूरत होगी सारा ये दिखा दूँगा अगर आप comment box में कहोगे तो step by step जाएए एक दम सारा खर्चा मत कीजिए अगर budget अच्छा है तो फिर फिर तो कोई वीडियो देखने की भी मेरे जरूरत नहीं पड़ेगी आपको ठीक है return आपको monetary return immediate मिलनी है जा late मिलनी है जहां मिलने की कोई संभावना नहीं है मेरे तो कोई ऐसा था ही नहीं ठीक है ना आप मैं tuition करता हूँ ना मैं वैसे teach करता हूँ मैं तो अपने वो आप देखे रहे हूँ कैसे video डाल रहा हूँ बस तो return immediate है तो आप अपलर में सीधे चले जाएए फिर wait मत कीजिए prepare a return list पक का अपनी preference आप ज़रूर लिखे मुझे यह जह चाहिए मुझे मैं teaching के लिए मुझे यह जह चाहिए किस में पूरा होता है आप comment box में पूछिए मैं answer दोंगा कि यह चीज आपके लिए suitable है जा नहीं आपकी fulfill करेगी need को के नहीं अच्छा latest technology को latest model को prefer कीज़े यह ऐसे यह third generation का था वो panel 3 के बाद लिखा हुआ है जो भी मॉडल था तो वो अभी आयाई था मैंने वो prefer किया था यह 3 GB है इससे पहले 2 GB वाला model था ठीक तो मैंने वो prefer किया तो total मिला के आपका क्या बनता है कि brand popular यह best है durable है budget अच्छा है आपके पास आपने ज्यादा तर यूज करना है आपके पास return अच्छी है सबसे ज्यादा सबसे ज्यादा rank 1 rank 1 यह जा रहा है चीक है rank 2 पर size 75 में मैं यह कहूंगा non popular में जाने से बहतर है आप 65 में यहां आगया rank 2 first आगया यह इसको रब करके दिखाता हूं यह रब हो जाता है कहां गया भी यह रब बड़ी ऐसे भी हो जाता है अफोऑ नहीं हुआ आप अजिए नहीं हुआ नहीं हुआ आप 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 यह क्यों नहीं हो रहा अच्छा यह हो गया ज्यादा दिवाया था मैंने यह यहां से यह यह रब हो गया ठीक है फर्स्ट रैंक पर यह आ रहा है 75 का पॉपलर का दूसरा आ रहा है नॉन पॉपलर के 75 में जाने से अच्छा है पॉपलर के 65 में चले जाओ और थर्ड आ रहा है आपका 75 का नॉन पॉपलर और लास्ट में आ रहा है फॉर्थ रैंक आपका यह ठीक और इसके इलाबा आपका OPS का है पहले विदाउट OPS विदाउट विदाउट OPS विदाउट वाला प्रैफर करें क्योंकि उसमें आपको experience से कई कई कुछ knowledge YouTube से सारे ब्रमंड की knowledge ले लो आपको नहीं मिलेगी लेकिन आपके experience से जो मिलेगा वो ज्यादा सच होगा मैंने भी इतना data collect किया लेकिन कई कुछ मुझे experience से ही मिला है तो ये था टोटल इसके इलावा आपका कोई question है मेरे ख्याल में मैंने सारे point cover कर दिये हैं मैं जो करना चाहता था तो थोड़ा इंडिजियल यूटिवर ओके ये सारा हो चुका है इसके इलावा आपका कोई question है आप फिर पूछ सकते हो ठीक है तो किसी भी information की ज़रूरत है आप comment box में लिखिए आपको information ज़रूर दूगा thank you